कुल्हड में चाय पीना अधिकतर लोगों को पसंद होता है कुल्हड में अगर आप चाय पीते हैं तो इससे चाय का स्वाद दो गुना हो जाता है लेकिन आपको बता दें कि कुल्हड में चाय पीना न सिर्फ स्वाद बलकि सेहत के लिए भी बहुत अच्छा है तो आज हम आपको अपने चैनल किड्नी ट्रीट्मेंट इन आईरवेदा के माध्यम से इस बात की जानकारी देंगे कि किड्नी को स्वस्त रखने के लिए कुल्हड की चाय किस प्रकार फायदेमंद है तो चलिए शुरू करते हैं अपना आज का वशे जिन लोगों के दिन की शुरूआत बिना चाय के नहीं होती उनके लिए सुबा-सुबा मिटी के बरतन में चाय पीना काफी फायदेमंद हो सकता है पहले समय में लोग सिर्फ कुल्हड में ही चाय पिया करते थे क्यूंकि कुल्हड में चाई पीने से उसमें मिट्टी की खुश्बूट जुड़ जाती है जो न सिर्फ चाई के स्वात को बढ़ाती है बल्कि आपकी सिहत को भी प्रभावित करती है कुलहड मिटी से बनता है और कुलहड की मिटी में क्याल्शियम भरपूर मात्रा में होता है जो आपके शरीर में क्याल्शियम की कमी को पूरा कर पाता है बॉडी में क्याल्शिम की कमी आपकी हड्डियों को कमजोर बना देती है और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि किड्नी का एक काम आपकी हड्डियों को मजबूत बनाने का भी होता है तो ऐसा कहना बिलकुल घलत नहीं होगा कि कुलहड आपकी किड्नी को स्वस्त रखने में मदद करता है कुलहड में चाए पीने से आपको बॉडी में संक्रिमन होने का खत्रा कम हो जाता है जो आपकी बॉडी में इंफेक्शन की समस्या को दूर रखता है कुल्हड के कप इको फ्रेंडली होते हैं जो बॉडी में किसी प्रकार का कोई नुकसान नहीं पहुंचाते किड्नी के मरीज कुल्हड के कप में चाय पी सकते हैं लेकिन सिर्फ तब जब उन्हें चाय पीना डॉक्टर अलाओ करें कुल्ण में चाय पीने से पाचन तंत्र ठीक रहता है जिससे आपका लिया आहार ठीक तरह से डाइजेस्ट हो जाता है और आपको पेट की समस्या नहीं होती तो ये हैं कुल्ण की चाय के कुछ फायदे तो आज के लिए बस इतना ही हम फिर मिलेंगे एक नए विशे के साथ अगर आप किड्नी की समस्या से परशान है तो इसके लिए आप कर्मा अईरवेदा से संपर कर सकते हैं कर्मा अईरवेदा अपचार केंद्र में आपको किड्नी से जोड़ी सारी समस्याओं का समाधान मिलता है कर्मा अईरवेदा में कुछल डाइटीशन मौझूद है जो किड्नी के मरीजों को कौन सी डाइट लेनी सही है और कौन सी नहीं कि इस बात को ध्यान में रखते हुए मरीज को सही अहार की जानकारी देते हैं अगर आप डालसेज और किड्नी ट्रांस्प्लांट से दूर रहना चाहते हैं तो इसके लिए आप कर्मा अईरवेदा अबचार केंद्र से संपर कर सकते हैं कर्मा अईरवेदा से इलाज लेकर ये किड्नी के मरीज कैसे हुए स्वस्त आए सुनते हैं उनकी कहानी उनी की जबानी अभी कोई दिक्कत हो रही है आपको अब तो कोई दिक्कत नहीं है आपको अब भी पानी कितना निकल रहा है डालसेज में आपको अब तो ठाई तीन निकल रहा था चार जैब आप तीन बार करा रहा है तब भी से इतना तीन चार दिन चार निकल रहा है अच्छा अभी जो पसंद आई तो इसको लाइक करें साथ इसको शेर करना ना भूलें फिल्हाल के लिए तना ही धन्यवाद